अब bjorn और लगता के जाने के बाद चार साल बीत चुके हैं और ragnar ने ऑलरेडी दो और बेटे कर लिए हैं। floki भी जैसे तैसे जिंदा बच गया है और कैटागेट का तो पूरा माहौल ही बदल गया है। एथलस्टन भी सभी vikings में पूरी तरह घुल मिल गया है, लेकिन पिछले चार सालों में ragnar कहीं भी रेड करने नहीं गया। floki उसे बताता है कि उसने बहुत सारी शिप्स बना ली हैं जिनसे ये लोग पूरे इंग्लैंड की बजा सकते हैं। सभी लोग रेड पे जाने के लिए काफ़ी उत्सुक थे। ragnar सभी को समझाता है कि इतने समय में हमने बहुत तैयारियां की और महामारी के दौरान हमारे जितने भी साथी मारे गए, हमने नए बच्चे पैदा करके उन सब की भरपाई कर ली है और इसलिए हम लोग फिर से इंग्लैंड पर रेड मारने जाएंगे। लेकिन इस बार हम सिर्फ रेड करने नहीं बल्कि वहाँ काफ़ी समय तक रुकने के लिए जाएंगे। एस्लॉग ragnar के तीसरे बच्चे को जन्म देने वाली थी, लेकिन वो देखती है कि ragnar ठरक भरी नज़रों से एक नौकरानी को ताड़ रहा है। उसे ये चीज़ बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती और फिर इन दोनों में लड़ाई हो जाती है। एस्लॉग ragnar को एक भविष्यवाणी बताती है कि उसको एक बार फिर एक बेटा होगा जिसकी आंख बिल्कुल एक सांप की तरह होगी। इससे थोड़ी देर पहले एस्लॉग ने ragnar से कहा था कि मुझे कुछ शक्तियां प्राप्त हैं जिससे मैं बहुत सारी चीज़ें अपने आप जान जाती हूँ। ragnar जब इस बात पे हंसने लगा तब जाके एस्लॉग ने उससे ये बात बोली। अब वहीं सिगी देखती है कि रास्ते में कोई बेबड़ा पड़ा हुआ है और ये और कोई नहीं बल्कि अपना रोलो है। सिगी एक बर्फीले पानी से भरी बाल्टी रोलो के मुंह पे दे मारती है। भाई साहब बहुत ठंडा पानी होगा ये। सिगी रोलो को मस्त मोटिवेशन देती है। एक्चुअली रोलो टूट चुका है, उसके पास जीने की कोई वजह नहीं है, लेकिन वो मर भी नहीं सकता। तभी सिगी उसे बताती है कि ragnar बहुत ही जल्द फिर से एक बार इंग्लैंड की तरफ निकलने वाला है, तुम्हें उससे बात करनी चाहिए। मैं ऑलरेडी अपने बेटे, अपने पति और अपनी बेटी को गंवा चुकी हूँ, अब मैं तुम्हें और नहीं गंवाना चाहती। रोलो जब नहीं मानता तो सिगी उससे कहती है कि ठीक है, फिर एक काम करो, ये खंजर लो और अपने सीने में घुसा लो और फिर जाओ नरक में बुजदिल की तरह। सिगी का मोटिवेशन काम आ जाता है और रोलो ragnar से मिलने के लिए तैयार हो जाता है। वहीं ragnar ढोलकपुर वाले बाबा के पास जाता है। वो बाबा से पूछता है अपने बेटों की भविष्य के बारे में। बाबा उसे क्लियर कट शब्दों में बोल देते हैं कि तुम्हारे बेटे तुमसे भी ज़्यादा पॉपुलर होंगे, तुम्हारे बेटे तुमसे भी बड़े एक्सप्लोरर्स बनेंगे और नई नई जगहों को खोजेंगे। ragnar पूछता है कि बाबा ये सब तो ठीक है, आप मेरे बेटे bjorn के बारे में बताओ। तब बाबा कहते हैं कि मैंने अभी bjorn के बारे में ही तो बताया। ragnar अब कुछ ज़्यादा ही सवाल पूछने लगा था तो बाबा उसे यहाँ से भगा देते हैं। अब वहीं हम लोग देखते हैं कि एथलस्टन खुद ragnar से हथियार चलाने की ट्रेनिंग ले रहा है और अच्छा खासा हथियार भी चलाने लगा है। इतने टाइम में वो बहुत ही काबिल बन गया है। ragnar उसे भी इंग्लैंड साथ चलने को कहता है। एथलस्टन पहले तो सोचता है लेकिन फिर हाँ कर ही देता है। बहुत ही जल्द रेड की खबर सुनकर किंग हॉलिक्स भी अपने बेटों के साथ कैटागेट ही आ जाता है। वो ragnar को देखकर काफ़ी खुश होता है, लेकिन फिर वो यालबॉग की गंदी सी सड़ी हुई शक्ल देखता है और उसका मुंह भी सूख जाता है। यालबॉग एक्चुअली रेड पर जाने के लिए खुश था।
तभी यहाँ रोलो आता है। रोलो को जिंदा देख हॉलिक्स हैरान हो जाता है और कहता है, अरे ये जिंदा कैसे है, तुमने अभी तक इसको मरवाया नहीं? तो यहाँ ragnar उसे बताता है कि देवताओं ने इसकी जान खुद बख्श दी, तो अब मैं क्या करूं। ragnar अपना फैसला सुनाता है और कहता है कि रोलो इस रेड में नहीं आ सकता। शाम को किंग हॉलिक्स ragnar से कहता है कि मैं यालबॉग को अपने साथ इस रेड में नहीं ले जाना चाहता, मैं उस पर भरोसा नहीं करता हूं, तो तुम एक काम करो, तुम उससे जाकर बोलो कि वो इस रेड में नहीं आ सकता। और अगले दिन ragnar को ये बात यालबॉग को बड़े ही भारी दिल से बतानी पड़ती है। ragnar के निकलने के समय यहाँ डर्टी पॉलिटिक्स स्टार्ट हो जाती है। सिगी किंग हॉलिक्स के पास जाती है और उसे कोपचे में बुलाकर उसे मैनिपुलेट करने की कोशिश करती है। हॉलिक्स इतनी जल्दी तो सिगी की बातों में आने नहीं वाला था, तो इसलिए सिगी को हॉलिक्स के साथ खचाखच मचाना पड़ता है। वहीं यालबॉग भी फिर से रोलो का दिमाग खाने आ जाता है और फालतू फालतू बातें उससे कहने लगता है, लेकिन रोलो इस बार उसके झांसे में नहीं आता और लगे उसको एक मुक्का मार देता है। ragnar अपनी टोली के साथ जर्नी पे निकल जाता है। चार साल बाद ragnar फिर से ये जर्नी तय कर रहा है। रास्ते में उसे बहुत ही बड़े-बड़े तूफानों का सामना करना पड़ता है, जहां उसकी कई नाव तो डूब जाती हैं। एक्चुअली ये उसकी नाव नहीं थी, बल्कि ये वो नाव थी जो किंग हॉलिक्स अपने साथ लाए थे। फ्लोकी की नाव तो बहुत ही उम्दा थी। और आखिरकार जैसे तैसे करके ये लोग ज़मीन को खोज ही लेते हैं। सभी vikings आगे बढ़ते हैं और मस्त रिलैक्स मारते हैं, लेकिन तभी इंग्लैंड के सिपाही इन पर धावा बोल देते हैं। एकदम सही इंग्लिश सिपाही एकदम से ही बहुत सारे बड़े-बड़े नंबर्स में आ जाते हैं। यहाँ हम लोग देखते हैं कि एथलेस्टन बाकी vikings की तरह ही उनके कंधे से कंधा मिलाकर लड़ रहा है। ragnar की रणनीति की दाद देनी होगी, क्योंकि कुछ ही मिनट पहले सारे इंग्लिश सोल्जर्स vikings को घेरे हुए थे, लेकिन पलक झपकते ही ragnar की रणनीति के कारण ये सारे के सारे इंग्लिश सोल्जर्स खुद घिरे हो गए। एथलेस्टन सिपाहियों से बात करता है और उनसे पूछता है कि वो लोग आखिर कहाँ हैं। ये सभी उसे बताते हैं कि ये नॉर्थम्ब्रिया नहीं है, बल्कि ये तो वेसेक्स का किंगडम है, जहाँ का राजा एगबर्ट है। और मैं आप लोगों को याद दिला दूं कि पिछली बार इंग्लैंड जब vikings आए थे तो वो लोग नॉर्थम्ब्रिया में आए थे, लेकिन अब वो लोग पूरे के पूरे नई जगह ही आ चुके हैं। एथलेस्टन ragnar को बताता है कि किंग एगबर्ट के बारे में मैंने काफ़ी सुना है, वो बिल्कुल तुम्हारी ही तरह है। तभी हम लोग देखते हैं वेसेक्स के किंग एगबर्ट को, जो मस्त हॉट टब का लुत्फ उठा रहा है। तभी एक सिपाही उनको vikings के हमले के बारे में बताता है। एगबर्ट इसके बारे में सोचने लगता है और ये एपिसोड यहीं एंड हो जाता है।